बिहार दैनिक न्यूज चैनल पर समाचार प्रभात में आपका स्वागत है। सबसे पहले मुख्य समाचार। हाजीपुर में सुरभि ज्वेलर्स से दो करोड़ की लूटपाट, पंचायतों में खुलेंगे लोक सेवा केंद्र, नीतीश कुमार। हर प्रखंड में होगा एक डिजिटल गांव, रविशंकर। बिहार अब IT के क्षेत्र में नहीं रहेगा पीछे, सुशील मोदी। ऋषि कुमार शुक्ला बने सीबीआई के निदेशक। जन आकांक्षा रैली में आज पटना आएंगे राहुल गांधी। चंदा कोचर के खिलाफ मनी लॉन्ड्रिंग का केस दर्ज। रालोसपा के आक्रोश मार्च पर बरसी लाठियां, उपेंद्र कुशवाहा समेत कई कार्यकर्ता घायल। दिल्ली में भूकंप के कई झटके। मोदी की रैली में भगदड़ जैसी स्थिति। अदालत से रॉबर्ट वाड्रा को मिली फौरी राहत। अब समाचार विस्तार से। हाजीपुर में इन दिनों अपराधी चुस्त और पुलिस सुस्त हो गई है। राज्य के डीजीपी के आदेश के बावजूद शहर में गश्ती नहीं के बराबर हो रही है। इसी का लाभ लेते हुए बेखौफ अपराधियों ने हाजीपुर पुलिस की औकात बताते हुए शहर के भीड़ भाड़ वाले इलाके सिनेमा रोड के सुरभि ज्वेलर्स में धावा बोल दिया और हथियारबंद लुटेरों ने एक करोड़ से अधिक की ज्वेलरी और नकदी लूट कर फरार हो गए। मिली जानकारी के अनुसार घटना नगर थाना क्षेत्र के सबसे व्यस्तम सिनेमा रोड स्थित सुरभि ज्वेलर्स दुकान में शनिवार की शाम करीब आठ बजे की है। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने कहा है कि डिजिटल इंडिया से अब आम लोगों के चेहरे पर मुस्कान दिखने लगी है। गांव में पढ़े लिखे युवक डिजिटल साक्षर नहीं हैं तो वह निरक्षर के समान हैं। इसके लिए सरकार कुशल युवा कार्यक्रम के तहत कंप्यूटर साक्षरता कार्यक्रम चला रही है। बिहार IT sector में तरक्की कर रहा है। केंद्र सरकार के सहयोग से सॉफ्टवेयर का निर्माण बिहार में शुरू हो गया है। अब यहाँ से हार्डवेयर का निर्माण शुरू होना चाहिए। राज्य के करीब 12 करोड़ आबादी में से साढ़े आठ करोड़ लोगों के पास मोबाइल है। बिहार में मोबाइल का उत्पादन शुरू होना चाहिए। केंद्र अगर चाह ले तो दोनों काम यहाँ से शुरू हो सकता है। लोगों की सहायता के लिए सभी पंचायतों में लोक सेवा केंद्र राज्य सरकार खोलने जा रही है। इन केंद्रों को कॉमन सर्विस सेंटर से जोड़ा जाएगा। इससे जुड़े कर्मियों की सेवा ली जा सकती है। IT विभाग व पंचायत राज विभाग इसमें पहल करे। मुख्यमंत्री शनिवार को एसटीपीआई के इंक्यूबेशन सेंटर का शिलान्यास, पंचायत स्तर पर सभी कॉमन सर्विस सेंटर को भारत नेटवर्क से जोड़ने की योजना का लोकार्पण एवं सहज तकनीक योजना के लोकार्पण के बाद आयोजित समारोह को संबोधित कर रहे थे। उन्होंने कहा कि सरकारी कार्यों में नई तकनीक के प्रयोग से पारदर्शिता आएगी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व वाली चयन समिति ने आज आईपीएस अधिकारी ऋषि कुमार शुक्ला को केंद्रीय जांच ब्यूरो सीबीआई का नया निदेशक बनाया है।
शुक्ला सीबीआई के कार्यकारी निदेशक नागेश्वर राय से यह जिम्मेदारी ग्रहण करेंगे और इनका कार्यकाल दो वर्ष का होगा। कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी रविवार को ऐतिहासिक गांधी मैदान में जन आकांक्षा रैली को संबोधित करेंगे। इसी के साथ लोकसभा चुनाव अभियान का आगाज हो जाएगा। कांग्रेस की मंच को राजद नेता व विधानसभा में विरोधी दल के तेजस्वी यादव, पूर्व मुख्यमंत्री जीतन राम मांझी, रालोसपा प्रमुख व पूर्व केंद्रीय मानव संसाधन विकास राज्य मंत्री उपेंद्र कुशवाहा मंच साझा करेंगे। इसके अतिरिक्त वाम दलों यथा सीपीआई, सीपीआईएम और माले का शीर्ष नेतृत्व भी मंच साझा करेंगे। बिहार प्रभारी शक्ति सिंह गोहिल के अनुसार रैली पूर्वाह्न 11 बजे से शुरू हो जाएगी। दोपहर एक बजे के आसपास राहुल गांधी रैली को संबोधित करेंगे। रैली में पाँच लाख से अधिक लोगों की पहुँचने की संभावना बताते हुए कहा कि यह ऐतिहासिक होगा। रैली का संदेश न केवल बिहार बल्कि पूरे देश में बदलाव का बयार बहाएगी। देश में नए युग का सूत्रपात होगा। वे बताते हैं कि 28 वर्ष बाद कांग्रेस की ऐतिहासिक गांधी मैदान में रैली होने जा रही है। गांव देहात में जबरदस्त उत्साह है। शनिवार की रात से ही लोग पटना पहुँचने लगे हैं। रैली में आने वालों को ठहरने के लिए विधायक आवास समेत कई जगहों पर व्यवस्था की गई है। कहीं पूरी सब्जी बुंदिया की व्यवस्था की गई है तो कहीं दाल भात और सब्जी पापड़ का इंतजाम किया गया है। कई जगहों पर रैली में आए लोगों के मनोरंजन के लिए नृत्य संगीत का भी कार्यक्रम चल रहा है। चुनाव अभियान समिति के अध्यक्ष व सांसद डॉक्टर अखिलेश प्रसाद सिंह ने कहा कि रैली को लेकर 400 बड़ी बसें, 15,000 छोटी वाहन की व्यवस्था की गई है। इसके अतिरिक्त लोग ट्रेन और निजी वाहनों से राहुल गांधी को सुनने आ रहे हैं। चंदा कोचर के खिलाफ मनी लॉन्ड्रिंग का केस दर्ज। 1875 करोड़ रुपये के आईसीआईसीआई बैंक के घोटाले में इस बैंक की पूर्व सीईओ चंदा कोचर, उनके पति दीपक कोचर, वीडियोकॉन समूह के प्रमोटर वेणुगोपाल धूत और अन्य आरोपियों के खिलाफ प्रवर्तन निदेशालय ईडी ने मनी लॉन्ड्रिंग का केस दर्ज कर लिया है। रालोसपा के आक्रोश मार्च पर बरसी लाठियां। शिक्षा में सुधार को लेकर रालोसपा ने शनिवार को जन आक्रोश मार्च निकाला। मार्च का नेतृत्व रालोसपा के उपेंद्र कुशवाहा कर रहे थे। मार्च में शामिल लोग राजभवन जाना चाहते थे। जैसे ही मार्च डाक बंगला चौराहा पर पहुँची, पुलिस से उनकी भिड़ंत हो गई, जिसमें उपेंद्र कुशवाहा समेत कई कार्यकर्ता घायल हो गए। दिल्ली में भूकंप के झटके। दिल्ली समेत एनसीआर और आसपास के इलाकों में शनिवार शाम भूकंप के झटके महसूस किए गए। इस भूकंप की तीव्रता रिक्टर पैमाने पर 6.1 दर्ज की गई। अभी कहीं से भी किसी के हताहत होने की खबर नहीं आई है। वहीं जम्मू संभाग के पुंछ जिले में भी भूकंप के जोरदार झटके महसूस किए गए।
मोदी की रैली में भगदड़ जैसी स्थिति। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने शनिवार को पश्चिम बंगाल के ठाकुर नगर और दुर्गापुर में रैली को संबोधित किया। ठाकुर नगर में पहली रैली के दौरान ज़्यादा लोग के चलते भगदड़ की जैसी स्थिति पैदा हो गई। इसके चलते मोदी ने अपना भाषण जल्द ही खत्म कर दिया। इस दौरान उन्होंने कई बार समर्थकों से व्यवस्था बनाए रखने की अपील की। एक सीनियर पुलिस अफसर के मुताबिक कई महिलाएं और बच्चे घायल हुए। इसके बाद मोदी ने दुर्गापुर में दूसरी रैली को संबोधित किया। यहां उन्होंने कहा, पहली रैली के दौरान लोगों में काफ़ी उत्साह था। मुझे लगता है कि वहां के मैदान में क्षमता से दोगुना लोग आ गए थे। मैं आपको हुई असुविधा के लिए माफ़ी चाहता हूं। अदालत से रॉबर्ट वाड्रा को मिली फौरी राहत। कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी के बहनोई रॉबर्ट वाड्रा को धन शोधन के एक मामले में अदालत ने फौरी तौर पर राहत दी है। प्रवर्तन निदेशालय द्वारा दर्ज इस मामले में न्यायालय ने उनकी अंतरिम जमानत याचिका को स्वीकार कर लिया और इसके साथ ही 16 फरवरी तक उन्हें गिरफ्तारी से राहत मिल गई है। वाड्रा के वकील केटीएस तुलसी ने पटियाला हाउस अदालत को बताया कि उनके मुताबिक रॉबर्ट 6 फरवरी की शाम चार बजे प्रवर्तन निदेशालय के समक्ष पेश होंगे। इसके साथ ही समाचार प्रभात का यह अंक यहीं पर समाप्त होता है। देश विदेश व बिहार की ताज़ा तरीन न्यूज अपडेट पाने के लिए हमारे चैनल बिहार दैनिक को अभी सब्सक्राइब करें। जय हिंद, जय भारत।